इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप बिना credit card और बिना debit card के आप कोई भी सामान Flipkart se emi पर आप कैसे खरीद सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हम Flipkart ऐप को ओपन किए हैं। सबसे पहले नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अकाउंट। सिंपल आपको अकाउंट वाला ऑप्शन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा Flipkart pay later, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्टिव नाउ। सिंपल आपको एक्टिव नाउ पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ बेसिक सी डिटेल्स फिल करना होगा, जैसे कि आपका पैन नंबर, आपका आधार नंबर। इसके बाद यहाँ पे आपको एक लिमिट दिया जाएगा, उस लिमिट के जरिए आप कोई भी सामान ईएमआई पर आप बहुत ही आसानी से खरीद सकते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको तीन स्टेप देखने को मिलेगा। पहला स्टेप में आपको अपना पैन नंबर डालना होगा, दूसरा स्टेप में आपको अपना आधार नंबर डालना होगा और तीसरे स्टेप में आपको अपना बैंक डिटेल्स ऐड करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं get credit up to one lakh. यहाँ पे आपको एक लाख रुपए तक क्रेडिट लिमिट मिल सकता है और आप बहुत ही आसानी से कोई भी सामान ईएमआई पर आप खरीद सकते हैं। चलिए यहाँ पे आपको सबसे पहले पैन नंबर डालना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्टिव नाउ. सिंपल आपको एक्टिव नाउ पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे डालना होगा, जो भी आपका आधार नंबर होगा आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू। सिंपल आपको कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको कुछ परमिशन देखने को मिलेगा, इन परमिशन को आपको अलाउ कर देना होगा। इसके बाद आप इसके बाद आप इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पे आपको डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वेरीफाई। सिंपल आपको वेरीफाई वाला ऑप्शन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपका डिटेल्स यहाँ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं आपका नाम, आपका आधार नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, इसके बाद आपका एड्रेस जो भी होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एग्री एंड सबमिट। आपको सिंपल एग्री एंड सबमिट पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ टाइम लग सकता है, आपको वेट करना होगा जब तक नया पेज ओपन ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हमारा जो क्रेडिट लिमिट है पाँच हज़ार रुपये के क्रेडिट लिमिट है। इस पैसे से हम कोई भी सामान ईएमआई पर हम बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। ये लिमिट जो है आपसे इससे कम भी मिल सकता है, इससे आपको ज़्यादा भी मिल सकता है। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं अभी जो है हमारा क्रेडिट लिमिट पाँच हज़ार रुपये है। इन पाँच हज़ार रुपये से हम कोई भी सामान ईएमआई पर हम बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। अब इसके बाद आप कोई भी सामान ईएमआई पर आप खरीद सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी सामान ईएमआई पर आप बहुत ही आसानी से खरीद सकते हैं। चलिए हम कोई भी सामान एक ईएमआई पर खरीद के हम आपको दिखा देना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं कैटेगरी में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा बहुत सारा ऑप्शन। जैसे कि हमें कोई भी सामान इनमें से एक सेलेक्ट करना है जो हमें चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हमें इनमें से कोई भी एक सामान को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद नीचे में आपको इसके बाद आपने जो भी सामान सेलेक्ट किए हैं यहाँ पे उसका एमआरपी आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बाई नाउ. सिंपल आपको बाई नाउ पर सिंपल आपको बाई नाउ पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्किप एंड कंटिन्यू पर आपको सिंपल करना होगा क्लिक।
इसके बाद आपका जो भी एड्रेस होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, आपको सिंपल कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, सिंपल आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके पास पेमेंट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा flipkart pay later, सिंपल आपको flipkart pay later पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके लिमिट में से उतना पैसा माइनस कर दिया जाएगा और उस पैसे को आप अगले महीने के पाँच तारीख के पहले आपको पे करना होगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। तो इस तरह बहुत ही आसानी से Flipkart के जरिए बिना credit card और debit card के आप बहुत ही आसानी से ईएमआई पर कोई भी सामान आप खरीद सकते हैं। I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।